इस तरह की जो चौपाल है हम गांव-गांव में लगाते हैं, गांव की जन समस्याओं से आपको अवगत करवाते हैं।
मैं आपको एक इसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ कल को अपने गांव में कोई शराबी, कोई जुआ, कोई चोरी करे ना, मैं उसकी जमानत करने कौन जाऊँ पाँच साल है। मेरा बस चला तो मैं ये कहूँगा भी इसको अच्छी तरह सुधारो। हमारे गांव से मेन बस स्टैंड से शुरू हो जाओ कि वहाँ पे बस स्टैंड नहीं है गांव के अंदर है। हमारी बहन बेटी और भाई बंधु खड़े हो तो वहाँ पे खड़े होने की जगह नहीं है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रण सिंह पवार और आप देख पा रहे हैं PMFO News। इस समय बैठे हैं चौधरीवास चौपाल में। पंचायती राज चुनाव जो होने जा रहे हैं, अभी गांव की सरकार बनेगी और जो लोग 21 महीने से जो बाट देख रहे थे कि वे चुनाव होंगे, चुनाव होंगे, उसकी घोषणा हरियाणा सरकार ने कर दी है। कुछ ही समय में चुनाव होने हैं, तो उससे पहले जो उम्मीदवार है वो अपनी तैयारी में लगे हुए हैं। तो आज हम बात करेंगे सरपंच पद के लिए उम्मीदवार है विजय चौहान, इनसे बात करेंगे। पहले तो आपका विजय जी बहुत बहुत स्वागत है।
आपका भी हमारे गांव में पहुंचने पर बहुत बहुत धन्यवाद है।
तो विजय जी, बात करें चुनाव की, आखिरकार चुनाव होने घोषणा हो गई है हरियाणा सरकार की तरफ से, तो कैसी तैयारी चल रही?
जो चुनाव की घोषणा हो गई है उससे पहले ही हमने चुनाव की जो रणनीति बना ली है और गांव की जो समस्या है उनसे मैं बिल्कुल ही जुड़ा हुआ हूँ, क्योंकि गांव में जो अब आप हमारे गांव से मेन बस स्टैंड से शुरू हो जाओ कि वहाँ पे बस स्टैंड नहीं है गांव के अंदर है। हमारी बहन बेटी और भाई बंधु खड़े हो तो वहाँ पे खड़े होने की जगह नहीं है, जबकि वहाँ पे एक स्टॉप होना चाहिए ताकि कोई भी यहाँ से जाए तो वहाँ पे कोई साधन की वेट करनी हो तो वहाँ पे रुके और वहाँ पे अपने का मतलब कोई भी ठिकाना नहीं है खड़ा होने का, तो वहाँ पे कोई इधर रेडी लग रही है, कोई उधर रेडी लग रही है, कोई सिस्टम ही नहीं है। दूसरा, हमारी गांव की जो मेन इंटर यही है, गली है। जब इस गली का आप हाल देखोगे तो पूरा खस्ता हो चुका है। गली से ही पता चल जाता है कि गांव के अंदर क्या है, क्योंकि वो अपना एक मेन जो एक्टिव है वो गांव की मुख्य गली है। उस मुख्य गली गली पे अपना कम से कम एक गेट भी होना ज़रूर चाहिए और उस गेट पे अपना जो गांव के जैसे शहीद वीरेंद्र शर्मा जी है भी उनकी एक फ़ोटो फ़ोटो वगैरह मूर्ति भी होना चाहिए, ताकि गांव में आप और गांव में आप जाके देखते हैं तो वो भी लगा हुआ है कि वो भी एक मतलब गांव की शोभा के अंदर ही आता है। चलो गांव का गेट होगा तो गांव की शोभा होगी। उसके बाद में आप आ जाते हैं बैंक। तो बैंक में अंदर क्या है कि बुढ़ापा पेंशन लेने के लिए बूढ़े बहुत दुखी होते हैं, बैंक वाले हैं उनको बुढ़ापा पेंशन के लिए चार चार पाँच पाँच घंटे खड़े होने पड़ते हैं। उसके हिसाब से ही फिर आप दूसरे भी कोई बंदे जो पैसे कढाने के लिए पूरा पूरा दिन लग जाता है बैंक में, फिर भी उनको पैसा जो टाइम पर नहीं मिल पाता है। दूसरा, मैं तो इतना बड़ा हो गया, पहली बार ये जोड़ सूखे देखे हैं, आज तक मैंने ये जोड़ सूखे नहीं देखे। हमारा गांव का एक मेन
जोड़ तो पड़े है भरे और पर पड़े उनमें गंद।
हाँ हाँ दूसरा दूसरा हमारा हमारा गाँव का जो मेन कुआँ है वो बड़ा सुंदर था, अभी पानी ले के आए करते पीने के लिए पानी, आज वो कुआँ भी लुप्त हो गया है, पता ही कौन कुआँ कहाँ गया।
हाँ जोड़ तो बड़े पड़े अल्लाह वाला सारा गांव में गंद।
तो ये समस्या है। उसके बाद चल जाते हैं गाँव में, देखोगे आप सारी नलियाँ टूटी हुई है, सारी गलियाँ टूटी हुई है। अच्छा, कुछ एक डाणियों में समस्या है, डाणियों में जो पानी है ना वो जा नहीं पाता, क्योंकि जो नालियाँ टूटी की पाइप बिछाई हुई है ना, कई जगह तो पाइप भी छोटी है। दूसरा कई जगह कनेक्शन है ना, कनेक्शन भी वो हो रही है, मतलब ज़्यादा हो रही है, ओवरफ्लो हो रहा है, जिसके कारण पानी दूर तक पहुंच नहीं पाता।
तो ये विजय जी, ये तो रहे मुद्दे की बात करें तो चुनाव आप किन मुद्दों पे लड़ेंगे? पहले आपने बताया कि गांव में जो बस स्टैंड है उस पे शेड लगाने का काम करेंगे। दूसरा, आप एक जो मेन एंट्रेंस है उस पे एक प्रतिमा लगाने की, शहीद प्रतिमा लगाने की बात कर रहे हैं। दूसरा, जो पानी की निकासी इस गांव में हमें लेकर के क्या प्लान आप?
जो गांव की मुख्य पानी की निकासी है उसको मैं दूसरे चौटाला जी को भी वीडियो लाइव दिखा के आ चुका हूँ और उन्हें वो मार्क करके अपना जिला प्रधान है प्रीतम सिंह, उनको एप्लीकेशन सौंप दी गई है। तो उस पर महीने में कार्रवाई हो जाए, डेढ़ महीने में हो जाए, दो महीने में हो जाए, वहाँ पर आप पता कर सकते हैं अपने चौधरीवास की एप्लीकेशन और वीडियो में जाके भेज चुके दूसरे चौटाला जी के हाथ में जाके उनको अवगत करा गया है और उनको वीडियो की लाइव भी दिखाई है, भाई ये मकान है गरीबों के, इनका आज तक चालीस साल में टीप भी कोनी हो रही। अगर बारिश ऐसी हुई तो वो दो महीने में तीन महीने में पड़ी जाएगा, धमाके बोल जाएगा उनका। और सारे गरीब आदमी हैं, गांव में कोई अमीर आदमी नहीं है, सब गरीब हैं।
तो दोस्तों, हम जो पंचायत ये जो चौपाल लगाई है आज चौधरीवास गांव के अंदर में जन समस्याएं जानने के लिए और जो पंचायती राज के अंदर जो सरपंच पद के लिए चुनाव लड़ना चाहते हैं उम्मीदवार, वो विजय चौहान हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। सुबह भी हमने एक अलग से जो उम्मीदवार थे विजय अशोक अटेलिया, उनको दिखाया था और आज विजय चौहान को हम दिखा रहे हैं। हम जानना चाह रहे हैं, हम ही नहीं जो गांव के लोग हैं, जो वोटर हैं, सपोर्टर, वो भी जानना चाहते हैं कि हमारा जो उम्मीदवार है आखिर हमारे लिए क्या करेगा और उसकी क्या विचारधारा है। तमाम बातों से रूबरू करवाने के लिए इस तरह की जो चौपाल है हम गांव-गांव में लगाते हैं, गांव की जन समस्याओं से आपको अवगत करवाते हैं। पंचायती राज चुनाव जल्दी होने वाले हैं तो इसको लेकर के जो उम्मीदवार हैं उनकी क्या मंशा है वो नज़र आती है। तो और क्या करना चाहते हैं गांव के लिए आप?
गांव में ये जी, आज तक अपना जैसे देश आज़ाद हुआ उसके बाद में मेरे हिसाब में तो गांव में कोई भी सरपंच पंचायत घर में नहीं बैठा। मैं आपके सामने घोषणा करता हूँ कि पाँच साल तक मैं पंचायत घर में बैठूंगा, तीन घंटे, आठ से ग्यारह या नौ से बारह, ताकि साइन करवाने के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। भैया भी आपका एक अपने गांव का पहला इतिहास होगा कि हाँ वो भाई सरपंच बना और वो पंचायत घर में तीन घंटे वहाँ बैठा है, ताकि ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी भी सरपंच कहाँ गया। ये मैं पाँच साल की गारंटी देता हूँ कि आप मेरे से प्लेन पेपर पर नोट करवा लो, मैं यहीं बैठा पाऊँगा तीन घंटे हर रोज़।
क्योंकि जो बंदा हिसार चल जावे छः बजे वहाँ पहुँच जावे तो मैं यहाँ क्यों कौन बैठूँगा तीन घंटे। तो इस दूसरा मैं ये कह देता हूँ भी अपने छत्तीस बिरादरी है, छत्तीस बिरादरी के लिए अपन जैसे टेंट वगैरह है वो भी पंचायत में तीन टेंट लाने का काम करेंगे। फिर छत्तीस बिरादरी का काम आवे ब्याह शादी में हर एक है और तीन जनरेटर लाने के काम करेंगे। क्योंकि गरीब आदमी अगर आप वैसे जनरेटर लाना चाहो तो पंद्रह सौ रुपये किराया है और दो दो सौ रुपया तेल डाल के तो कोई भी चला लेगा, तो वो छत्तीस बिरादरी का काम आने वाली चीज़ है। अच्छा दूसरा हमारे जो बच्चे हैं जो कॉलेज वगैरह में जाते हैं और गुड़िया है वो भी बस में आज दो दो तीन तीन घंटे सुबह बस में बस स्टैंड पर खड़ी रहती है, कोई साधन नहीं मिलता, तो हम वो बस लगवाने के काम करेंगे। और एक बात सबसे बड़ा मैं मुद्दा ये बताना चाह रहा हूँ भी कल को किसी भी भाई का कोई इंटरव्यू वगैरह आ गए ना तो इंटरव्यू आप मुख्यमंत्री को दे के आएंगे और जो सरपंच जो मौजूद होगा उसके साइन है और जितने भी एक्स सरपंच उसके साइन है और छत्तीस बिरादरी में कोई भी बंदा आ जाइयो उसका रोल नंबर आप मुख्यमंत्री को सौंपने का काम करेंगे। और कोई गाड़ी करने की जरूरत को नहीं, चाहे ट्रेन में चालियो चाहे बाइक में चालियो चाहे रेलगाड़ी में चालियो, भाई ये ना सोचियो भी अपन चंडीगढ़ जाना है तो दस हज़ार की गाड़ी करनी है, ट्रेन में चल पड़ेंगे, चाहे पाँच दिन लागू मैं सक हूँ।
तो ये विजय चौहान हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। इन्होंने ये कहा कि भी जब भी कहीं जाना होगा तो वो अपने व्हीकल से जाएंगे या फिर जो साधारण व्हीकल है, चाहे वह ट्रेन है चाहे बस में सफ़र करके लोगों के काम करेंगे। और तमाम बातें आपको जानने की को मिली इनसे। तो बाकी जो गांव से बुजुर्ग जुड़े हुए हैं, क्या कहना चाहें?
पवार जी, आप पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद आने का। हम तहे दिल से आपका स्वागत करते हैं। हम तो हमारी तो यही है, हमारा तो जो भी सरपंच बने भाई अच्छा काम करे, कोई विरोध न हो, किसी से वो ना बने, आपका अच्छा काम गलियों का काम करे, शिक्षा का, बिजली पानी का सारा काम करे।
एक बार नाम बता दें हमारा।
रामकिशन फोरमैन हूँ जी चौधरीवास से।
ये रामकिशन जी है। सुबह भी हमें जो मिले थे, हमने एक चौपाल सुबह लगाई थी, उसमें भी इन्होंने यही बात की कि हमें जो उम्मीदवार है वो चाहिए जो आपस में भाईचारा बना के रखे, गांव के विकास के कार्य करे, शिक्षा और स्वास्थ्य और जो साफ सफाई का जो कार्य है वो गांव में जो है सरपंच करे, उसको हम पूरा सपोर्ट करेंगे, चाहे वह कोई भी हो। जिसमें हमें लगेगा कि भाई इसके अंदर ये गुण है, उस व्यक्ति को हम सपोर्ट करेंगे। हमारे साथ में जो आज जो पंचायत में जुड़े हुए युवा भी काफ़ी हैं, क्या कहना चाहेंगे, कैसा सरपंच चाहिए आपको?
मैंने कहना को नहीं आया, मैं जिता सकूँ बस सरपंच ने।
जिता सको?
हाँ, पूरी सपोर्ट है।
कैसा सरपंच चाहिए मुझे ये बता दीजिए आपको।
हमको तो बस काम को धंधे करवाने वाला भाई सरपंच चाहिए, काम मुसीबत में काम आ जाए, कुछ भी काम करवाना चाहते हैं।
जो आपके काम करे गांव का वो सरपंच चाहिए।
हाँ, हमारे गांव का काम करवाए वही सरपंच चाहिए हमको तो।
तो दोस्तों ये मत सोचना कि भाई यहाँ पे जो बैठे लोग हैं वो एक ही सरपंच के सपोर्टर हैं, बहुत सारे लोगों, कोई किसी का सपोर्ट कर रहा है, कोई किसी का कर रहा है, लेकिन जो आम बात आती है वो ही पंचायत के अंदर सरपंच बनाना चाहते हैं जो व्यक्ति गांव की विकास के कार्य कर सके, गांव की भलाई कर सके, गांव का जो भाईचारा है आपस का वो बना के रख सके। और ग्रामीण जुड़े हुए हैं, पहले तो हमारे दर्शकों को अपना नाम बता दीजिए।
राम राम भाई, सारे गांव वाला ने भाई अपना पवार साहब ने, मेरा नाम है गुरमेल सिंह।
तो गुरमेल सिंह जी क्या चाहते हैं, गांव में क्या समस्याएं हैं और उसका जो पंचायत लेवल पे समाधान कैसे व्यक्ति को आप सपोर्ट करेंगे जो पंचायत लेवल पे समाधान कर सके?
सर गांव में सबसे बड़ी समस्या है भी युवा पीढ़ी ने धकेलने लाग रहे नशे में।
अच्छा।
हम्म दस दस साल के बच्चे हैं, चिट्टा पीवे, वे भर भर के पीवे, सत्यानाश गांव का करने लाग रहे हैं। कुछ गांव के पंद्रह बीस चुनिंदा लड़के हैं जो गांव का सत्यानाश कर रहे हैं, उन पर नकेल कसे सरपंच वही सरपंच है ना। गांव में तो गली बनानी है या और करनी है वो तो आम बात है, जो मेन मुद्दा है गांव का है यो। आने वाली पीढ़ी में चौधरीवास गांव का सत्यानाश हो जाएगा नई जनरेशन का। को पढ़ता नहीं, को कुछ नहीं करता, सारे गाला में फिरे हैं, गेंदरा पास बैठ जाए, पौआ खोल लेंगे, कह बीड़ी भर लेंगे, कह बोले टिक्का लगावांगे।
तो नशा चौधरीवास में भी फैल चुके हैं,
बहुत ज़्यादा।
तो ये तो मेन मुद्दा होना चाहिए गांव के अंदर।
सबसे मेन मुद्दा, जो भी सरपंच बना सबसे पहले इसको ऊपर नकेल कसा है, वही हम तो भावी सरपंच सोचा, वो इसे ना आप सरपंच बनावा।
हाँ जी, क्या क्या?
मैं आपको एक इसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ भी कल को अपने गांव में कोई शराबी, कोई जुआ, कोई चोरी करे ना, मैं उसकी जमानत करने कौन जाऊँ पाँच साल है। मेरा बस चला तो मैं ये कहूँगा भी इसको अच्छी तरह सुधारो। क्या गलत बात है या बात है? क्या गलत है? मैं आप अरे पीपल के तले बैठे हूँ भाई, कोई गाँव में चोरी कर ली, भाई गलत काम कोई भी कर लिया, मैं उसका जमानत देने भी कौन जाऊँ। क्या गलत बात है? यह वोट पड़ने से पहले मैं घोषणा करने लग रहा हूँ भी मैं तो कहूँगा जो उसकी चित्र परेड जचा के करो ताकि आगे कराना।
तो दोस्तों आज जो बातचीत ग्रामीण तबके में करी, इस तरह की और जो ग्राम स्तर पे हम बातचीत जो गांव की सरकार और पंचायती राज चुनाव की बातचीत करेंगे और जन समस्याएं जो ग्राम लेवल पे होती हैं उनसे आपको रूबरू करवाएंगे। इन्हीं तस्वीरों के साथ बने रहिए PMFO News से। मैं रण सिंह पवार।